हलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति बावना यूटूब चैनल पर आज मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि इस्त्रियों को ऐसे कार भूलके भी ना करने चाहिए जिससे घर की बरबादी और उनके पती को परेशानिया भोगनी पड़े तो संपूर ज इस्त्रियों को घर की लच्चमी का जाता है लेकिन उनको भी कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर इस्त्रियों इन बातों का ध्यान नहीं रखती तो घर में दलिद्रता गरीबी का बास होता है और नाना प्रकार की परेशानिया भोगनी पड़ती हैं माता का कोप स करना पड़ता है और माता लच्मी सदा सदा के लिए घर से चले जाती है इसलिए बिसेस रूप से ये ध्यान रखना चाहिए और ऐसे कार इस्तरियों को नहीं करने चाहिए जिस से उनके पती को परिसानी बोगनी पड़े तो उसी सम्मन्द में मैं आज जानकारी दे रहा हूं आप इन बातों का ध्यान रखें और ऐसी गलती बूल के भी नहीं करें बरना बहुत ही बड़ी मुसीबत आना शुरू हो जाती है दोस्तों सबसे पहला रसोई में जूटे बरतन घर की इस्तरियों को साम के समय कभी भी रसोई में जूटे बरतन नहीं छोड़ने चाहिए इससे अनपूरा माता नाराज हो जाती है और माता लच्चमी जो है घर से चली जाती है तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखे जब भी रात में सुए तो आप बरतनों को साप करके रखे और रसोई में पहुचा आदी लगा करके यानि रसोई को स्विष्ट करके तवी सुए जिससे माता प्रसनों करके आसिरवाद दे नम्मर दो बोजन की बरवादी जितनी बोजन की जरोत है उतना ही बोजन बनाएं ज्यादा बोजन नहीं बनाना चाहिए दोस्तों बोजन गरों में इतना बोजन बना लेते हैं कि वो बोजन कूड़े में फैकना पड़ता है तो इसलिए अन की बरवादी बिलकुल ना करें जो इस तरियां जाद अबोजन बनाती है और अन्द की बरबादी करती है वहां वी माता लच्चमी का बास नहीं होता है माता अन्द पूर्णा नाराज हो जाती है और घर में सदा ही तंगी सहनी पड़ती है तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें कि अगर खाना बच जाए तो वह किसी बरतन में डाल करके पक्षियों के लिए रख दें या गो माता के लिए दें जूटा खाना गो माता को ना दें वह आप किसी भी जैसे मच्चिया हो गई या कोई हो गई ऐसे इनको खिला दें जाडू में लात मारना काफ़ी लेड़ी जे होती है जो पैर से जाडू को सैड में करती है तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखें कि जाडू में कभी लात नहीं माननी चाहिए क्योंकि बास तु दो उसके इसाफ से जाडू के अंदर माता लच्चिया का बास होता है और घर के अंदर बहुत ही मैत पूर्ण होता है जाडू का इस्तान अगर जाडू में लात मार के साइड में करते हैं तो समझ लीजिए आप घर में बरवादी को निमंतन दे रहें तो भूल के भी आप ऐसा ना करें और जाडू को एकांत में रखें और स्वस्त इस्तान पे रखें जिससे माता लच्चमी की आपके उपर किरपा बनी रहें और आपके गर में सदाई धन्यदान बना रहें दोस्तो नम्मर चार घर की देलीज पर खड़े हो करके पानी पीना और घर की देलीज पर बैट करके खाना खाना ये लेड़ी जों को बोल के भी नहीं करना चाहिए इससे बरकत रुक जाती है और अनेक परकार की परिसानिया सैनी पड़ती है तो ये थी जानकारियां इन जानकारियों को आप ध्यान रखें और ऐसी गलती बोल के भी ना करें अगर आप ऐसी कलते करते हैं तो आप खुदी देखना शुरू करो दोगे कि आपके घर में नाना प्रकार की मुसीबते आना शुरू हो गई है तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी जानकारी अच्छी लगी लाग वीडियो को लाइक सेयर चैरू कि भीजें चेंगे आपके अपके ते – ओर मुझे लगी हो जानकारी अच्छी जाए़ झाता देगां, आपके टी का इवागी लगी हैाँ जाताओ कि आपके शेही हैं था हैं तो आपके।